हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को Vector designing के बारे में बताने जा रहा हूँ। वेक्टर क्या है, विनाइल डिज़ाइनिंग में और रेडियम कटिंग में यूज़ करते हैं। और जैसे भी कलर फोटो है उसको ब्लैक एंड वाइट करके वेक्टर डिज़ाइन में कैसे कन्वर्ट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अभी क्या है, पहले पहले हम इसको फाइल ओपन कर लेते हैं। ओपन फाइल में जाके ओपन बोल सकते हैं, नहीं तो एम्प्टी स्पेस पे डबल क्लिक करो तो ओपन हो जाता है। इस इमेज को लेता हूँ। अभी इसमें आपको क्या करना है, इमेज में जाके एडजस्टमेंट थ्रेशोल्ड में आता हूँ। थ्रेशोल्ड में आने के बाद आपको जितना पोर्शन जैसा चाहिए वैसे आप ऐसे एक बार सेट कर लो। सेट करके बाद में इसको ओके बोल देता हूँ। तो अभी ये क्या हुआ, ब्लैक एंड वाइट इमेज जैसा हो गया। सो अभी इसको, अभी ये क्या है फाइल, इसको सेव कर लेता हूँ, सेव एज। इसमें जेपीजी में सेव करना है। इसका नाम मैं अभी वेक्टर करके ही देता हूँ, वेक्टर करके नाम दिया, जेपीजी में सेव कर रहा हूँ। सेव करने के बाद इस photoshop को क्या है मिनिमाइज कर लेता हूँ। अभी CorelDRAW में आता हूँ। CorelDRAW में क्या है, इसको फाइल में जाके इंपोर्ट भी बोल सकते हैं आप, नहीं तो क्या है एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करके इंपोर्ट करो। इंपोर्ट करने, इंपोर्ट में जाके जो आप सेव किए उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। इसको इधर क्लिक कर दो तो इंपोर्ट हो गया। अभी इस इमेज को, अभी ये क्या है बिटमैप में है, यानी पिक्सल में दिखाई दे रहा है आपको। ओके, सो अभी इसको हमको वेक्टर करना है। वेक्टर के लिए मैं अभी क्या करता हूँ, बिटमैप में जाओ, ऊपर में मेन्यू बार में बिटमैप में जाके आउटलाइन ट्रेस, इसके अंदर क्लिप आर्ट में आता हूँ। क्लिप आर्ट में आके आप इसमें क्या करो, आप ऐसे वेक्टर में चेंज हो गया। इसमें आप क्या है ऐसे डिटेल्स वगैरह ज़्यादा कम कर सकते हैं, और इसमें क्या है स्मूथनेस भी है, स्मूथनेस भी ज़्यादा कम कर सकते हैं। ओके, आपको जैसा चाहिए वैसे आप चेंजेस करके बाद में इसको क्या बोलो आप ओके बोल दो। ओके बोलने के बाद अभी ये क्या है वेक्टर है। अभी जो पहले जो ड्रॉ किए थे ये है, ये इसमें क्या है आपको इमेज क्या है पिक्सल में दिख रहा है, और ये जो है ये वेक्टर में है। वेक्टर यानी ये एल पी आई में रहता है। एल पी आई बोले तो लाइंस पर इंच में आता है ये। सो अभी इसको क्या है इधर आ, इसमें से वाइट पोर्शन को निकालना है। अभी मैं क्या करता हूँ, एक बॉक्स लेके इसको एक कलर दे दो, इसको पेज डाउन कर लेता हूँ। अभी इसमें से आपको पता चल रहा है कि वाइट पोर्शन कहाँ पे है। सो इसको अनग्रुप करता हूँ, कंट्रोल you, control you बोलने से अनग्रुप हो गया। आप इस पोर्शन को ऐसे निकाल सकते हैं, लेकिन ये बीच में छोटे छोटे पोर्शन है वो निकालना मुश्किल होता है। इसलिए अभी मैं क्या करता हूँ, एडिट में जाओ, एडिट में जाके फाइंड एंड फाइंड करके है, फाइंड एंड रिप्लेस में जाके फाइंड ऑब्जेक्ट में जाता हूँ। फाइंड ऑब्जेक्ट में आके आप क्या करना, इधर बीइंग ए न्यू सर्च है, इसको नेक्स्ट बिगिन न्यू सर्च है, न्यू सर्च में जाके नेक्स्ट बोलना है। इसमें क्या करना है आपको, अभी क्या है फिल में है, फिल फिल में आता हूँ। फिल में क्या है, यूनिफॉर्म फिल है, यूनिफॉर्म फिल एक्टिव रख के इसको नेक्स्ट बोलो। बाद में इधर, इधर क्या है, स्पेसिफिक कलर में आना है। स्पेसिफिक कलर में आके इधर नीचे क्लिक करो तो इधर आई ड्रॉपर आता है। इस आई ड्रॉपर को सिलेक्ट करके जो पोर्शन आपको निकालना है उस कलर पे आके क्लिक कर दो, वो रेंज इधर सिलेक्ट हो जाएगा। बाद में इसको आप नेक्स्ट बोल दो, फिनिश बोलता हूँ। एक पैलेट आया। अभी इसको फाइंड नेक्स्ट बोलूँगा तो एक एक करके वो उसको कैच कर रहा है। अभी मैं क्या बोलता हूँ, फाइंड ऑल बोलता हूँ। फाइंड ऑल बोलूँगा तो सबको सिलेक्ट कर दिया वो। अभी इस, इसको क्लोज करके इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी डिलीट प्रेस करने से जो भी बीच में पोर्शन था वो सब निकल गया। अभी इसको क्या है, ये बैकग्राउंड भी निकाल देता हूँ। ओके, सो अभी ये क्या है, इसको भी निकाल दिया। अभी ये क्या हुआ, आपका वेक्टर डिज़ाइन रेडी हो गया। सो अभी इसमें कौन सा भी कलर आप डालो, कलर देके आप क्या है इसको पेज डाउन करेंगे तो क्या है उस कलर के साथ वो मैच हो जाएगा। यानी बैकग्राउंड के लिए आप कुछ भी चेंज ऐसे आप कर सकते हैं। अभी मैं इसमें आ, इस इसका भी कलर आप चेंज कर सकते हो, लेकिन ब्लैक में अच्छा दिखता है वो। पूरा सिलेक्ट करके करना है, ऐसे ड्रैग करके सब सिलेक्ट करके क्या है आप अलग अलग कलर दे सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैं बैक ब्लैक रख देता हूँ। ओके, ये करते वक्त अगर कुछ आपको ऐसे कुछ परेशानी है तो आप क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। फिर आ, मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।